हेलो एवरीवन, तो कुछ ऐसे एस्पिरेंट्स हैं जिन्होंने C S I R, C S I R S O A S O का एग्ज़ाम दिया है। मैं उन एस्पिरेंट्स की बात कर रहा हूँ जो एस्पिरेंट्स काफ़ी ज़्यादा मेहनत करके इस एग्ज़ाम को दिए और फाइनली वो एग्ज़ाम देने के बाद उन्होंने ये देखा कि पेपर को किस तरीके से कितने सारे अनफेयर प्रैक्टिसेस जो हुए हैं इस पेपर में, उसको उन्होंने देखा। देखने के बाद बहुत ज़्यादा परेशान हुए। नो डाउट जो मेहनत करते हैं वो परेशान होंगे, जो पेपर को ईजिली मैनेज किए हैं इधर उधर से वो आके कमेंट सेक्शन में कुछ से कुछ बोलेंगे कि ठीक है पेपर कुछ जगह लीक हुए हैं, जो अच्छे नंबर लाए हैं वो उनका क्या, उनका तो लॉस हो जाएगा। तो ये उनके लिए वीडियो नहीं है, ये उनके लिए है जिनको लगता है C S I R S O S O जो एग्ज़ाम हुआ वो काफ़ी अनफेयर तरीके से हुआ। ठीक है, ये वीडियो मैं इसलिए डाल रहा हूँ क्योंकि कुछ एस्पिरेंट्स हैं जो काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव हैं इस मुद्दे को लेके, काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं इस मुद्दे को लेके, जिन्होंने मुझे मेरे तक अप्रोच किया कि ये चीज़ों को, इन चीज़ों को आप एक लास्ट टाइम आप अपने चैनल पे या किसी भी मीडियम के थ्रू इसको डालो ताकि ये चीज़ें फैल सके थोड़ा। ठीक है, क्योंकि लोगों को जानना बहुत ज़रूरी होता है, अवेयरनेस काफ़ी ज़रूरी होता है। ठीक है, जिनको ठीक है ना। तो चलिए सबसे पहले ये जान लीजिए कि ये तीन स्निपेट मेरे पास भेजा गया है। ठीक है, ये तीन है जिसको आपको अटैच करना है। बेसिकली अभी क्या है ना कि तीन बजे तीन पी एम को एक ट्विटर कह लो या फिर एक्स कह लो, एक्स जो प्लेटफॉर्म है उस पर एक छोटा सा कह सकते हो आप कि आपको एक कैंपेन चलाना है। एक तरीके कह सकते हो कि आप यहाँ पे री एग्जामिनेशन के लिए C S I R S O S O के एग्जाम के लिए जो कंसर्न्ड अथॉरिटीज़ हैं उनको ये बताना है कि किस तरीके से जो पेपर्स लीक हुए डिफरेंट डिफरेंट सेगमेंट्स में, डिफरेंट डिफरेंट जॉइंट्स पे, फिर भी इस पेपर को किस तरीके से बाईपास कर दिया जा रहा है। बाईपास कहने का ये मतलब हुआ कि जो चोरी हुई, जो अनफेयर प्रैक्टिसेस हुए, उसको एक तरीके से दरकिनार कर दिया जा रहा है, है ना। दरकिनार इसलिए कर दिया जा रहा है कि री एग्जाम लेने में काफ़ी ज़्यादा मॉनेटरी लॉसेस होगा, फिर किसी ना किसी को रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना पड़ेगा। लेकिन इसमें लॉस किसका हो रहा है डायरेक्टली <clears throat> डायरेक्टली और इनडायरेक्टली लॉस सिर्फ और सिर्फ एस्पिरेंट्स का हो रहा है जो तैयारी अच्छे से कर रहे हैं और जो थोड़ी मेहनत से कर रहे हैं, जो अपनी लाइफ के तीन चार साल ऐसे वेस्ट कर चुके हैं। ठीक है ना। तो ये तीन स्निपेट मेरे पास भेजा गया है जिसमें ऑनलाइन परीक्षा में नकल कराने वाले गिरोह का पर्दाफाश किया गया था, वो पहला है, जहां पे पुलिस ने खुद, बहरोड थाना की पुलिस ने खुद एक्सेप्ट किया था कि CSIR भर्ती परीक्षा में जो सॉल्वर गैंग है उनको पकड़ा गया है। वो ऑनलाइन स्क्रीन शेयर कर रहे थे, एग्जाम हो रहा था दिल्ली, द्वारका ये सब वाले रीजन में, और वो चोरी और वो स्क्रीन शेयर कर रखे थे हरियाणा राजस्थान वाले रीजन में। ठीक है, तो यहाँ पे दो जो युवक थे उनको गिरफ्तार किया गया था, साथ में ही पांच laptop, mobile phones, ATM card, Delhi metro की आईडी कार्ड, एक खाली बैग, उसमें अस्सी हज़ार रुपये पकड़े गए थे। तो ये डायरेक्टली लाइव है, वीडियो है, वीडियो एविडेंस है, तो ये इस चीज़ से आप डिनाई नहीं कर सकते हो। ठीक है, कोई इंसाइटमेंट नहीं है ये, ठीक है। लेकिन यहाँ पे और ये किसी तरीके का अपीजमेंट भी नहीं है या फिर किसी को खुश करने की बात नहीं है। यहाँ पे जो मुद्दा है सो है क्लियरली।
चलिए सेकंड ये हुआ, एक तो जो एग्जाम कंडक्टिंग अथॉरिटी थी, ठीक है, जो बॉडी थी एडुटेस्ट, वो भी काफ़ी ज़्यादा इन्वॉल्व रही है। इससे पहले बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट नेगेटिव उनके रिव्यूज़ काफ़ी नेगेटिव आए हैं। यूपी में, यूपी ट्रिपल एस सी पेट में भी उनके बारे में बताया गया है। एडुटेस्ट सॉल्यूशन प्राइवेट लिमिटेड है जिनको ये C S I, C S I R exam conduct कराने के लिए दिया गया था, उनकी भी काफ़ी ज़्यादा मैल प्रैक्टिसेस में देखा गया है इन्वॉल्वमेंट इससे पहले वाले एग्जाम में। मतलब आप कह सकते हो वो ब्लैक लिस्टेड थे, ठीक है। अगर मान लो ब्लैक लिस्टेड नहीं भी थे तो ग्रे लिस्टेड तो जरूर थे, ठीक है, ग्रे लिस्ट तो जरूर, ग्रे लिस्ट में तो जरूर गिरे हुए थे, तो ये ध्यान रखना है, ठीक है। और उसके बाद बहुत सारी इशूज़ देखी गई हैं, किस तरीके से ऑनलाइन परीक्षा चोरी हो रहा था, और फिर किस तरीके से एक और देहरादून वाला केस, ठीक है। चलिए, और ये देखिए जिसको दिया गया है जिस तरीके से स्टेज वन ऑफ पेपर किसको दिया गया है, ये इसका प्रूफ है। साथ में ही ये जो एडुटेस्ट है वो कहाँ कहाँ इन्वॉल्व इससे पहले रहा है उसके बारे में इंफॉर्मेशन है। और एक जो बहरोड के, जो बहरोड थाने में पुलिस ने जो CSIR वाले पे दो लोगों पे केस किया, स्क्रीन शेयर करके एग्जाम चोरी चल रहा था वो हुआ। एक देहरादून वाला भी केस है जहाँ पे उन्होंने तो साफ कह दिया था कि वहाँ चोरी नहीं हो रहा, हो तो रहा था लेकिन हम लोगों ने उसको कंट्रोल कर लिया, ठीक है। आप एक डमी वायर से इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहे हो एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में, पूरी की पूरी सिस्टम, पूरी की पूरी सेंटर अगर सस्पिशियस है ना तो आप उस पर कंट्रोल नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो जो हो रही है उसको एक्सेप्ट करो और एग्जाम को आपको कैंसिल करना चाहिए था। अब हमें आगे करना क्या है, हमें आगे बस यही करना है। ये तीन जो पेपर है, ये जो तीन स्निपेट है, उसको आप मेरे Telegram channel at the rate I A S P C S simplified से कलेक्ट करो, ठीक है, सिंप्लीफाइड से कलेक्ट करो। इस पेपर को यहाँ से कलेक्ट करो तीनों को, और इनको, इनको ना आप मेल के थ्रू भी भेज सकते हो। साथ में ही आपको ना हैशटैग चलाना है तीन बजे, आज तीन बजे मतलब तीन पी एम को, जो मुझे बताया गया एस्पिरेंट्स के द्वारा, ठीक है, वो मैं मेंशन कर दे रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि देखो यार जो भी है, देखो इस एग्जाम से मेरा कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं था, ठीक है, ना ही मैंने इसमें कोई कोर्स निकाला है, कुछ भी किया, ना मैं आगे इस पर कोई कोर्स बेचने वाला हूँ, लेकिन फिर भी आपको सोचना चाहिए कि किस तरीके से अगर इनजस्टिस हो रहा है, मैल प्रैक्टिसेस हो रहे हैं, तो आपको उसके लिए उठना ही चाहिए, आवाज़ तो उठानी चाहिए, ठीक है। तो आपको करना क्या है, तीन पी एम को जो एक्शंस लेंगे आप लोग, उसमें जो alleged CSIR exam leak की डिमांड हो रही है उसमें आप लोग इन्वेस्टिगेशन की डिमांड करेंगे, ठीक है, और फिर कैंसिलेशन की भी बात होगी या एंड री एग्जामिनेशन की बात करोगे। हैशटैग क्या यूज करोगे, हैशटैग करोगे hashtag C S I R S O A S O, ठीक है, सेम यही हैशटैग दिया गया है, सारे कैपिटल में है, तो आप सिर्फ और सिर्फ इसको यूज करना, इसी हैशटैग को यूज करना, ठीक है। इसी के साथ साथ कुछ हैशटैग और मैं दे दे रहा हूं जो मुझे भेजा गया है एस्पिरेंट्स के द्वारा, जो काफ़ी परेशान है, उनकी परेशानी देख के भी खराब लगती है, ठीक है। चलिए, तो hashtag C S I R in small underscore exam E X A M underscore leak, ठीक है। नेक्स्ट है underscore hashtag C S I R re exam E X A M, as far as I know R capital and E capital, ठीक है। और उसके बाद hashtag आप जिनको चेक करना है, जहां भी आपको ये जो कंसर्न्ड हैशटैग्स हैं जिनको भी टैग करना है आप कर सकते हो, ठीक है। कुछ और हैशटैग्स इनके द्वारा प्रोवाइड किया गया, मैं लिख देता हूं। एक तो PIB fact, PIB press information bureau वाली जो फैक्ट चेक होती है, F A C T C H E C के, इनको, इनके हैशटैग आप लगा सकते हो। या गवर्नमेंट की एक एंटिटी होती है, एक ब्रॉडकास्टिंग कम्युनिकेशन वे होता है जहां पे वो लोग इन्फॉर्मेशन को चेक करते हैं, इन्वेस्टिगेट करते हैं कि वो ट्रू है या नहीं है, ठीक है। साथ साथ में ही आप इस हैशटैग को भी यूज कर सकते हो, हैशटैग लोकसभा इलेक्शन 2024, इलेक्शन में ई कैपिटल रखिएगा। ये हैशटैग्स मुझे दिया, दिया गया है। दूसरी बात है, आप टेलीग्राम चैनल पे आना, मैं वहाँ पे ये कंप्लीट जो, जो मुझे भेजा गया है ना, मैं उसी कॉपी करके पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। वहाँ से आप उसको यूज़ कर लेना। देखो, अगर आपको लगता है इनजस्टिस हुआ है, जो कि 110% हुआ ही है, कोई भी ब्लाइंड अगर कोई सिर्फ सुन सकता है ना, वो बता सकता है कि यहाँ पे इनजस्टिस हुआ है। तो अगर आप इस, आप इसके इंटरेस्ट फील्ड में नहीं भी उस डोमेन में फॉलो करते हो, फिर भी आपको इस इन्फॉर्मेशन को बतानी चाहिए, लोगों को शेयर करना चाहिए। ये मत कहना पॉलिटिकल कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। पॉलिटिकल कैसे कर दिया यार? जो चोरी हो रहा है, मान लो यूपी में पेपर लीक हुआ, तो वहाँ के कंसर्न अथॉरिटी कौन है? यूपी सीएम, उनको बताना पड़ेगा ना कि मैं जाऊंगा अखिलेश, अखिलेश यादव जी से पूछने के लिए। बिल्कुल है ना, यही यही होगा ना। अब आपके यहाँ जो रहेंगे कंसर्न अथॉरिटी, मैं उनसे बात करूंगा या फिर उनसे बात कही जाएगी, उनसे डिमांड की जाएगी। हम लोगों ने उनको ही इलेक्ट करके बिठाया है ना, ठीक है। तो जिनको आप बिठाओगे उनसे ही पूछोगे ना, आप विपक्ष से क्यों पूछोगे, है ना। चलिए, तो ये ध्यान रखिएगा। ये सारी इन्फॉर्मेशन टेलीग्राम चैनल पे इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर लेना। ये जितनी भी इन्फॉर्मेशन थी, ये सारी की सारी जो भी इन्फॉर्मेशन मिली है मुझे एस्पिरेंट्स के द्वारा मिली है, जो जिनको ये लगता है कि हाँ ऐसे कुछ हुआ है और मुझे इन, इस पर अवेयरनेस देनी चाहिए, तो मैं दे रहा हूँ, ठीक है। तो आप इसको कलेक्ट कर लेना at the rate I S P simplified Telegram channel से। Thank you.